हम अभी इस वक्त राजनिवास में LG हाउस में बैठे हैं मैं हूँ मेरे साथ गुपाल राय जी, मनेश सोधिया जी और सतिंदर जैन जी तीन मंत्री गण हैं हम लोग कल शाम को साड़े पांच बजे LG हाउस आय थे, LG साबसे हम लोग मिले थे मोटे मोटे तौर पे हमारी दो मांगे हैं, तीन मांगे हैं एक तो ये कि पिछले चार महिने से दिल्ली के आये सफसरों ने हड़ताल करकिये आंशिक हड़ताल है, वो लोग किसी मीटिंग में सरकारी मीटिंग में नहीं आते किसी मंत्री के फोन का जवाब नहीं देते, फोन नहीं उठाते, मेसेज का जवाब नहीं देते बस जो बहुत ज़रूरी फाइले हैं, वो निप्टा देते हैं आके बाकि कोई स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, कोई दूसरे और कोई काम नहीं कर रहे इसकी वज़े से दिल्ली के लोगों का काम बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहा है अभी गर्मी के छुटियों के दौरान सारे स्कूलों में वाइट वाश होनी थी, वो काम रुका हुआ है प्राइवेट स्कूलों को EWS का पैसा जाना था, वो रुका हुआ है सिगनेचर ब्रिज में आखरी इंस्टॉल्मेंट का पैसा जाना था, वो रुका हुआ है मुहला कलिनिक रुक गए है अनुथराइज्ट कॉर्णियों में सडक नालियां बनने का काम रुक गया है बहुत सारे काम प्रभावित हो गए है तो हमने लगी साब को कई बार लिखा अवे तक हमने कई बार मैं मिला पिछले दो-तीन महिने में कि इसको स्ट्राइक को खतम करवाओ मैं आपको थोड़ा पताना चाहता हूँ 23 फरवरी को हमारी पूरी कैबिनेट लगी साब से मिली कि लगी साब इस स्ट्राइक को खतम कराओ उन्होंने का मुझे एक हफते का टाइम दो मैं खतम कराता हूँ उन्होंने कुछ ने किया फिर 26 फरवरी को मनीज से सोधिया जी ने चिठ्थे लिखी फिर अगले दिन एक मार्च को मैंने फिर एक और चिठ्थे लिखी फिर 16 मई को मैं फिर एल जी साब से मिला मैंने का अब तो एक दो महीने बीच में बीट गए अब क्या हुआ उन्होंने का एक और हफता दो मैं आब कुछ करता हूँ हमने का जी इस तरह से काम नी चलेगा और आपको रिटन डिरेक्शन जारी करने पड़ेंगे आदेश देने पड़ेंगे अफसरों को कि भी हड़ताल इल्लीगल है वो काम पे लोटो तो उन्होंने रिटन आदेश देने से मना कर दिया अब कहते हैं मैं समझाओंगा हमने का ठीक है जी समझा लो 24 माई को फिर तीनों मंत्री सतिंदर जैन, गोपाल रहा है और मनेश सुधिया जी LG साब से मिले उन्होंने का जी सारे अफसर हमारे पास आख के कह रहे हैं कि हम काम पे लोटना चाहते हैं हमें धंकियां मिल रही है LG हाउस से हमें धंकियां धंकियां देके कहा जा रहा है कि खबरदार जो तुम स्ट्राइक तुम लोगोंने खतम की तो उन्होंने का जी LG हाउस एक तरह से स्ट्राइक करवा रहा है यह हमने LG साब को भी बताया हुआ है LJ साब ने का ने ने ये गलत है मैं एक हफ्ता गुजा फिर एक हफ्ता गुजा फिर 7 जून को फिर यह तीनों मंत्रिया केatti Latino चाही फिर LJ साब ने का एक हउटा दो इसके लिए स्ठवायक खतम ने कराना चाहे तो guarantee हम ने उन से दुबारा मिले थे हमने का जी अब तो स्ट्राइक खतम करवा के जाएंगे हम लोग यहां से तब से हम लोग बैटे हैं दूसरा मुद्धा है कि जो डोर स्टेफ डिलिवरी ओफ राशन है हम सब जानते हैं कि राशन के दुकाने खुलती नहीं है राशन वाला बत्तमीजी करता है ज़्यादा पैसे लेता है कम तोलता है कम समान देता है मिलावट करता है तो हमने सोचा है यह राशन के दुकाने बंद कर दी जाएं अब हर आदमी के घर उसका जितना राशन बनता है वो बोरी में पैक करके उसके घर बिजवा दिया जाएं इससे उसको राशन मिल जाएं करेगा और इसमें सारे बिचोलिये खतम बड़ी इच्छी स्कीम है जो भी सुनता है कहता है यह तो बिल्कुल करांटी कारी स्कीम है इसको LG साब मना कर रहे हैं और कल जब हम शान को मिले उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया केंदर सरकार से आपको परमिशन लेनी है हमें बदा इसका क्या मतलब है केंदर सरकार का मतलब गई फाइल पांच साल के लिए तो हमने का कि एक आनोन में लिखा ही नहीं हुआ कि केंदर सरकार की परमिशन की ज़रूरत है आप इसमें हमें वो दीजिए लेकिन LG साब नहीं माने तो हम यहां बैठे हैं अपने लिए नहीं बैठे हैं आप लोगों के लिए बैठे हैं दिल्ली के लोगों के लिए बैठे हैं दिल्ली के लोगों के लिए बैठे हैं दिल्ली के लोगों के स्कूल, एस्पताल, कॉलेज, महला, क्लिनिक, सडक, पानी, बिजली इसके लिए बैठे हैं ताकि दिल्ली की जनता को सुविधाय मिल सके शुक्रिया